नमस्कार साथियों, एक बार पुनः स्वागत है आप सभी का अपनी कोचिंग करियर टाइम में। आज मैं आपके लिए लेकर के आया हूं समास को पहचानने की बहुत ही शानदार और बेहतरीन सी ट्रिक, जिसे देखने के बाद आप समास के किसी भी प्रश्न को बहुत ही आसानी से सॉल्व करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज की हम अपनी ट्रिक। सबसे पहले हमारे पास है अव्ययीभाव समास। अव्ययीभाव समास को पहचानने का एक बहुत ही साधारण तरीका है, उपसर्ग वाले शब्द, यानी कि हर एक वह शब्द जिसके थ्रू में एक उपसर्ग दिया जाता है उसमें कौन सा समास होगा? अव्ययीभाव समास। सबसे ज्यादा इसमें जो उपसर्गों का प्रयोग किया जाता है, वैसे तो ढेर सारे उपसर्ग हैं जिसको हम बहुत डिटेल में डिस्कस करते हैं, इसमें सबसे ज्यादा उपसर्गों का जो प्रयोग किया जाता है, मैं यहां पे लिख दे रहा हूं अनु, आ, प्रति, भर, यथा। तो उपसर्ग वाले शब्दों में कौन सा समास होगा? अव्ययीभाव समास। अनुरूप में एक उपसर्ग दिया गया है अनु, भरपेट में उपसर्ग दिया है भर, प्रतिफल में उपसर्ग दिया है प्रति, आजन्म में उपसर्ग दिया गया है आ, यथार्थ में उपसर्ग है यथा। इन सभी शब्दों के शुरू में एक उपसर्ग है और उपसर्ग वाले शब्द किस समास में जाएंगे? अव्ययीभाव समास में। तो अव्ययीभाव समास को पहचानते हैं उपसर्ग वाले शब्दों से। अगले समास की तरफ हम जाएंगे तो अगला समास हमारे पास है तत्पुरुष समास। तत्पुरुष समास में हम पहचानेंगे कारक चिन्ह वाले जितने भी शब्द होते हैं जिनका समास विग्रह करने पर एक कारक चिन्ह देखने को हमें मिले, उन शब्दों में भी कौन सा समास होगा? तत्पुरुष समास। जैसे यहां पे एक शब्द लिखा है राजकुमार। राजकुमार का जब हम लोग समास विग्रह करते हैं तो इसका उत्तर निकलता है राजा का कुमार। तो ये निकल के आता है राजा का कुमार। राजा का कुमार, इसमें हमें एक कारक चिन्ह देखने को मिला का। चिड़ी मार का जब हम समास विग्रह करते हैं तो ये निकलता है चिड़िया को मारने वाला। तो ये निकलेगा चिड़िया को मारने वाला। तो इसका विग्रह करने पर आया चिड़िया को मारने वाला, विग्रह करने पर क्या आया? को। इसमें कारक चिन्ह आ रहा है का और इसमें कारक चिन्ह आ रहा है को। तो किसी भी शब्द का जब हम विग्रह करते हैं और उसमें एक कारक चिन्ह आता है तो कारक चिन्हों वाले शब्दों में समास होता है तत्पुरुष समास। अगले समास की तरफ बढ़ेंगे तो अगला समास हमारे पास है कर्मधारय समास। कर्मधारय समास का मतलब है किसी भी शब्द की जब कोई शब्द विशेषता बताता है, जिसे हम विशेषण कहते हैं, तो जब किसी भी शब्द की विशेषता बताई जाए तो वहां पे समास होगा कर्मधारय समास। जैसे लाल मणि में मणि की विशेषता बता रहा है शब्द लाल, नील कमल में कमल की विशेषता बताई नीला, यानी कि कमल कहता है नीला। सफेद गाय में गाय की विशेषता बताई सफेद ने। तो हर एक वह शब्द जिसकी दूसरी शब्द एक विशेषता बताएगा, विशेषता बताने वाले शब्दों में समास होगा कर्मधारय समास। अगले समास की तरफ जब हम बढ़ेंगे तो अगला समास है द्विगु समास। द्विगु समास की ट्रिक है, संख्या वाले शब्दों में समास होता है द्विगु समास। जिन शब्दों के शुरू में एक संख्या पाई जाए उनमें द्विगु समास होता है। जैसे दोपहर में एक संख्या आई है दो, त्रिफला में एक संख्या आई है तीन, तिरंगा में भी संख्या आई है तीन और पंचवटी में संख्या है पांच। तो संख्या वाले शब्द यानी कि जिन शब्दों के शुरू में एक संख्या पाई जाए वहां पे समास होगा द्विगु समास। अगला समास है द्वंद्व समास। द्वंद्व समास को पहचानने की एक ट्रिक है, विलोम शब्द वाले शब्द, यानी कि जब दो विलोम शब्दों का प्रयोग किया जाए, उनके बीच में योजक चिन्ह हो या ना हो, लेकिन दोनों शब्द विलोम होने चाहिए एक दूसरे के, तो विलोम शब्द वाले शब्दों में समास होगा द्वंद्व समास। जैसे माता का विलोम है पिता, दिन का विलोम है रात, देश का विलोम है विदेश। तो दो विलोम शब्दों का जब प्रयोग हम एक साथ करते हैं तो वहां पे समास होगा द्वंद्व समास। अगला समास है बहुव्रीहि समास। बहुव्रीहि समास में हमने ट्रिक लिखी है, देवी देवताओं के पर्यायवाची जो नाम होते हैं वो आएंगे बहुव्रीहि समास में। त्रिनेत्र शिव का पर्यायवाची है, नीलकंठ शिव का पर्यायवाची है, एकदंत भगवान गणेश का पर्यायवाची है और लंबोदर भी गणेश का पर्यायवाची है। तो बहुव्रीहि समास का मतलब है देवी देवताओं के जितने भी पर्यायवाची नाम होते हैं वो सारे के सारे नाम बहुव्रीहि समास में रखे जाते हैं। ये हमारे हो गए समास। ऐसी ही शानदार और जबरदस्त ट्रिक जानने के लिए, ताकि आप प्रश्नों को बहुत आसानी से सॉल्व करें, बने रहें अपने चैनल कैरियर टाइम के साथ। जय हिंद।